Night. I know I must do what's right. Don't make me ask you twice. Ooh, don't stay the night. Don't try to turn it to a fight. You know I love you by my side. Just don't stay the night.
As a biker हम सभी ने हीरो की कोई ना कोई बाइक से ही हमारी बाइकिंग की स्टार्टिंग करी होगी, जैसे कि हीरो की स्प्लेंडर हो गई, हीरो की एक्सट्रीम हो गई, हीरो की ZMR हो गई, करिश्मा हो गई। ये जो बाइक्स है 2000 से लेकर 2010 तक बहुत चली है। मतलब कि स्पोर्ट्स बाइक की कैटेगरी में तभी कोई उतनी ज़्यादा वेराइटीज़ हमको इंडिया में नहीं मिलती थी, लेकिन हीरो ने इतनी सारी वेराइटी ला लिया था तब स्पोर्ट्स बाइक की रेंज में। मतलब हीरो की एक्सट्रीम आ गई थी, हीरो की ZMR आ गई थी, हीरो की करिश्मा आ गई थी, को हीरो ने पूरे इंडिया को स्पोर्ट्स कैटेगरी में लाया। लेकिन जो BS6 में हमको जो Xtreme 160R मिलती थी उसमें हमको नो डाउट पावर भी अच्छा खासा मिलता था, प्राइस रेंज भी अच्छा था, सिटी में जो प्रेजेंस था वो भी अच्छा था। लेकिन थोड़ा बहुत हमको जो लगता था मतलब कि थोड़ा बहुत कंफर्ट लेवल वगैरह उस गाड़ी में नहीं था, तो हीरो ने ये सब अभी हटा दिया है। अभी आप मेरे बाजू में देख रहे हो ये है एक्सट्रीम की 160R 4V। ये जो है 4V वाला मॉडल है और जो पहले आता था वो था 2V वाला मॉडल, वो भी अभी आ रहा है, लेकिन ये जो है अपडेटेड मॉडल अभी हीरो ने अवेलेबल कर दिया है पूरे इंडिया भर में। तो इसमें जो है सारी की सारी जो छोटी से छोटी चीज़ें हैं, छोटी से छोटी जो चीज़ें 2V में मिसिंग थी वो सब सारी चीज़ें जो है Xtreme 160R 4V में हीरो ने डाल दिया है। जैसे कि आप अगर यहाँ पे देख रहे हो कि यहाँ पे आपको 4V की बैजिंग देखने को मिलती है, तो ये जो है 4V का इंजन इसमें दिया है, मतलब कि फोर वाल्व इस इंजन को कर दिया गया है। तो अभी हम करते हैं इस गाड़ी को, देखते हैं इस गाड़ी में हीरो ने क्या क्या अपडेट किया है, क्या क्या इस गाड़ी में हीरो ने दिया है, वो सब अभी हम देखने वाले। तो वीडियो करते स्टार्ट। अभी आप देख, so guys first of all अभी हम आते हैं इस गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल की तरफ। तो फ्रंट प्रोफाइल आप देख रहे हो थोड़ा सा शार्प लग रहा होगा, थोड़ा सा नीचे और ज़्यादा एरोडायनामिकली अच्छा लग रहा होगा। तो आपको फ्रंट में से तो ज़्यादा जज नहीं हो रहा होगा, लेकिन मैं आपको साइड प्रोफाइल अगर इस गाड़ी की दिखाऊँ तो साइड प्रोफाइल आप देख रहे हो, फ्रंट का हेडलैम्प देखो थोड़ा सा और ज़्यादा टिल्ट करा गया है और थोड़ा सा एरोडायनामिक में हेल्प करने के लिए इसको थोड़ा सा और ज़्यादा टिल्ट करा गया है हीरो की तरफ से, जिसके कारण आपको इस गाड़ी में और भी ज़्यादा मतलब कि एरोडायनामिक में अच्छी खासी आपको फीलिंग मिलने वाली है। तो आते हैं हम इस गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल की तरफ। तो फ्रंट प्रोफाइल में हम देखते हैं इस गाड़ी के हेडलैम्प को। तो हेडलैम्प में आपको जो है LED के हेडलैम्प आपको इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं। दो DRL आपको इस गाड़ी में देखने को मिलती है। यहाँ पे आपको 3D envelope badging देखने को मिलती है हीरो की। इंडिकेटर्स की अगर मैं बात करूँ तो इसमें आपको हज़ार्ड सिस्टम कंपनी से ही फिट करके मिलता है और फ्लेक्सिबल वाले LED के इंडिकेटर आपको इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं। अभी हम आते हैं इस गाड़ी के टायर सेक्शन की तरफ और सस्पेंशन की तरफ। मेन बात सस्पेंशन की तरफ, तो इस गाड़ी में जो आपको USD फोक वाला भी मॉडल देखने को मिलता है, लेकिन अभी मेरे पास जो अवेलेबल है ये है आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन वाला मॉडल मेरे पास अवेलेबल है। तो ये जो है टेलीस्कोपिक सस्पेंशन वाला है, लेकिन ये भी कंफर्टेबल है गाइस। USD भी कंफर्टेबल है, USD जो है इसे थोड़ा सा लिटिल बिट मोर कंफर्टेबल होता है।
और लेकिन ये भी अच्छा खासा कंफर्ट आपको देता है। तो आते हैं इस गाड़ी के फ्रंट टायर सेक्शन की तरफ। तो यहाँ पे आपको जो है स्टाइलिश वाले अलॉय व्हील के साथ में ट्यूबलेस वाले टायर देखने को मिलते हैं। 80/100 17 इंचेस का आपको यहाँ पे टायर देखने को मिलते हैं। ड्यूअल कैलिबर का डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है सिंगल चैनल ABS के साथ में। और गाइस पीछे के टायर सेक्शन के साइज़ की अगर मैं बात करूँ तो इस गाड़ी में आपको जो है 130/70 17 इंचेस का आपको पीछे के टायर सेक्शन की साइज़ देखने को मिलती है। और इस गाड़ी में पीछे में आपको सिंगल कैलिबर का डिस्क ब्रेक देखने को मिलता है, लेकिन इस गाड़ी में आपको जो है सिंगल चैनल ABS ही अवेलेबल है। तो गाइस अभी हम आते हैं इस गाड़ी के इंजन सेक्शन की तरफ। तो इस गाड़ी में आपको जो है 163.2 cc का ऑयल कूल्ड इंजन देखने को मिलता है। जी हाँ गाइस, इस गाड़ी में आपको जो है ऑयल कूल्ड वाला इंजन देखने को मिलने वाला है 4V में। तो ये प्रोड्यूस करता है 16.9 PS की पावर और इस गाड़ी का जो मैक्सिमम टॉर्क गाइस वो है 14.6 न्यूटन मीटर का आपको इस गाड़ी में मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलता है। तो ये जो गाड़ी है गाइस ये फोर वाल्व में आ गई है और इस गाड़ी में आपको जो है ऑयल कूल भी देखने को मिलता है, ऑयल कूल्ड इंजन भी देखने को मिलता है, जिसके कारण इस गाड़ी का इंजन परफॉर्मेंस जो है और भी ज़्यादा बेटर हो गया है 2V से। और इंजन जो है FI programmed है। आज आप सभी को पता ही होगा कि FI तो आजकल सारी गाड़ियों में आ ही रहा है। अभी हम आते हैं इस गाड़ी के पीछे के प्रोफाइल की तरफ। पीछे के प्रोफाइल की तरफ तो बैक प्रोफाइल की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको फुल्ली LED का सेटअप देखने को मिलने वाला है। बैकलाइट जो आपको LED के देखने को मिलती है, इंडिकेटर्स भी आपको LED के देखने को मिलते हैं। लेकिन इस गाड़ी के फेंडर की अगर मैं बात करूँ तो बहुत ज़्यादा स्टाइलिश इस गाड़ी का फेंडर देखने को लगता है और पीछे का लुक भी इस गाड़ी का बहुत ज़्यादा मस्कुलर है, क्योंकि आपको इस गाड़ी में आपको यहाँ पे जो है मड हगर भी देखने को मिलता है कंपनी फिटेड ही, जिसके कारण आपको जो है अलग से ज़्यादा खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है। और इधर साइड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको जो है एक्सेसरीज भी मिलती है गाड़ी के साथ में, मतलब आप लगाना चाहो तो लगा सकते हो या फिर नहीं भी लगा सकते हो। यहाँ पे आप देख रहे हो लेग गार्ड भी देखने को मिल रहा है, मतलब लेडीज़ वाला लेग गार्ड भी देखने को मिलता है सारी गार्ड के साथ में। तो आप अगर फैमिली में इस गाड़ी को चलाना चाहते हो, मतलब कम्यूटिंग के लिए चलाना चाहते हो, सिटी में चलाना चाहते हो, तो उसके लिए ये बेस्ट लगता है। और अभी हम आते हैं इस गाड़ी के गियर रेशियो की तरफ। तो इस गाड़ी में आपको जो है 5 स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स देखने को मिलता है, जो कि अच्छी खासी स्टेबिलिटी देता है सिटी के अंदर भी और सिटी के बाहर भी। और गाइस अगर मैं इस गाड़ी के कर्व वेट की बात करूँ तो इस गाड़ी में आपको जो है 144 kg का कर्व वेट देखने को मिलता है। तो 144 kg के कर्व वेट के कारण इस गाड़ी जो है अच्छे खासी स्टेबिलिटी के साथ रोड पे चलने वाली है। और इस गाड़ी के ग्राउंड क्लियरेंस की अगर मैं बात करूँ तो 165 mm का आपको इस गाड़ी में ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। मतलब कि सिटी के जो गड्ढे हैं, स्पीड ब्रेकर्स है, वो आराम से गाड़ी झेल लेगी। और अगर मैं इस गाड़ी के टैंक की कैपेसिटी की अगर मैं बात करूँ तो टैंक की कैपेसिटी है 12 लीटर की। आपको इस गाड़ी में टैंक की कैपेसिटी भी देखने को मिलती है, माइलेज भी अच्छा खासा देखने को मिलता है। तो आप एक बार टैंक फुल करा लो महीने के स्टार्टिंग में तो पूरा महीना ये गाड़ी आराम से चल सकती है अगर आपका डेली रन कम है तो। अभी हम आते हैं इस गाड़ी के मीटर कंसोल की तरफ। तो सबसे पहले मैं आपको इस गाड़ी की की दिखा दूँ तो इस गाड़ी में आपको जो है हीरो की प्रीमियम वाली की देखने को मिलती है। जैसे हम इस गाड़ी के मीटर कंसोल इग्निशन में ये की लगाते हैं तो हमारा मीटर कंसोल ऑन हो जाता है। तो मीटर कंसोल आपको जो है ओल्ड वाला जो मीटर कंसोल है वही वाला सेम आपको मीटर कंसोल देखने को मिलता है, ज़्यादा कोई चेंजेस नहीं है। यहाँ पे आपको टेलटेल लाइट्स देखने को मिलती है, यहाँ पे आपको गियर इंडिकेट करता है, यहाँ पे आपको स्पीड इंडिकेट करता है, इधर में आपको जो है RPM indicate करता है। इधर में आपको ऑडियो देखने को मिलता है। अगर आप मोड का दबाते हो तो यहाँ पे आपका ट्रिप ए सेट होता है, ट्रिप भी सेट होता है और फिर से ऑडियो यहाँ पे आ जाता है, ऑडियो मीटर आपको यहाँ पे मिल जाता है। हैंडल बार की पोजीशन की अगर मैं बात करूँ तो इस गाड़ी में आप एकदम अपराइट पोजीशन में बैठते हो, मस्त एकदम अपराइट पोजीशन में बैठते हो। थोड़ा सा लीन होना पड़ता है, वो तो स्पोर्ट्स बाइक है, इसका कारण आपको जो है इस गाड़ी में थोड़ा सा लीन होना पड़ता है। स्विच गियर्स की क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो स्विच गियर्स की क्वालिटी जो है एकदम प्रीमियम वाली स्विच गियर्स की क्वालिटी इस गाड़ी में हीरो ने प्रोवाइड करी गई है। और अगर एक नई चीज़ की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख रहे हो SOS का बटन भी है। तो गाइस आपको यहाँ पे कुछ नया चीज़ लिखा हुआ देखने को मिल रहा होगा टैंक के ऊपर। तो यहाँ पे आपको एच कनेक्ट की बैजिंग देखने को मिलती है। तो जी हाँ गाइस, ये जो है आप इस गाड़ी को एच कनेक्ट के थ्रू अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट कर सकते हो। तो एच कनेक्ट में क्या क्या आता है, उसमें सबसे पहले आती है सेफ्टी। सेफ्टी में आपको जो है इग्निशन अलर्ट देखने को मिलता है, पैनिक अलर्ट देखने को मिलता है, जो कि SOS signal यहाँ से आप भेज सकते हो। इसमें आपको एक्सीडेंट क्रैश अलर्ट देखने को मिलता है, फॉल एंड टॉपल अलर्ट भी आपको देखने को मिलता है और ओवर स्पीड अलर्ट भी आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है अगर आप एच कनेक्ट से कनेक्ट करते हो तो। उसके बाद सिक्योरिटी अलर्ट भी आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है, मतलब theft alert, battery removal alert और good fence alert, remote immobilisation, ऐसे बहुत सारे सेफ्टी के जो अलर्ट्स है आपको इस गाड़ी में प्रोवाइड कराए गए हैं हीरो की तरफ से। मैप्स के भी अलर्ट, मतलब कि आपको यह जो इस गाड़ी में आपको नेविगेशन भी बता देगा, शेयर लोकेशन भी आपको आपकी जो शेयर हो जाएगी एच कनेक्ट के थ्रू। और इस गाड़ी में आपको जो है व्हीकल हेल्थ भी आपको एच कनेक्ट के थ्रू ही पता चल जाएगी अपने मोबाइल पे ही। मतलब जैसे कुछ अगर ख़राबी आ जाती है, इंजन में कुछ खराबी आ जाती है या फिर ECU में कुछ खराबी आ जाती है तो आपके मोबाइल के ऊपर ही एच कनेक्ट के थ्रू पता चल जाएगा कि आपके गाड़ी में क्या क्या खराबी आई है। अभी हम आते हैं इस गाड़ी के सीट के कंफर्ट लेवल की तरफ। तो आप सीट देख रहे हो, थोड़ा सा ब्रॉड किया गया है सीट को और थोड़ी सी कुशनिंग जो है वो भी बढ़ाया गया है इस गाड़ी के कुशनिंग को, ताकि इस गाड़ी को और ज़्यादा कंफर्टेबल करा जाए। मतलब कि जो पहली वाली जो हमारी एक्सट्रीम आती थी उसमें थोड़ी सी पतली सीट देखने को मिलती है, जिसके कारण थोड़ा सा कंफर्ट लेवल उस गाड़ी में आपको मिलता नहीं था, लेकिन इस गाड़ी में जो है बढ़िया सा कंफर्ट लेवल आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। सो गाइज़, कैसी लगी ये गाड़ी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और गाइज़ अगर आपको इस गाड़ी का प्राइस जानना है, इस गाड़ी का माइलेज जानना है, मुझे कमेंट में कमेंट करिए। कमेंट सेक्शन में मैं आपको आप सभी के कमेंट्स का ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और गाइज़ अगर आप मेरे gondia के व्यूअर्स हो या फिर gondia के आसपास के व्यूअर्स हो, इस गाड़ी में इंटरेस्टेड हो या फिर हीरो के कोई भी प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड हो तो हीरो दीपक ऑटोमोबाइल्स में आ सकते हो, जो कि Guru Nanak road पे पड़ता है। इनके पास सारी की सारी गाड़ी अवेलेबल है, आप आ सकते हो, टेस्ट राइड ले सकते हो और आपको जो भी गाड़ी पसंद आती है अपने घर पे बुक करके ले जा सकते हो। तो बस ये कुछ आज की वीडियो में मुझे आप सभी के साथ शेयर करना था इस गाड़ी के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, साइन ऑफ गई।